movie की शुरुआत में हम खतरनाक जंगल को देखते हैं, जहां पर एक अजीब सा घर दिखाई देता है। उस घर में तीन दोस्त छुट्टियां मनाने के लिए आए हुए थे। यह घर नहर के किनारे था। दो दोस्त बैठे हुए बहुत ज्यादा मस्ती कर रहे थे। उनकी एक दोस्त घर के अंदर थी जिसका नाम जेसिका था। उसकी हालत बहुत ज्यादा खराब थी। जेसिका के पास उसकी एक दोस्त आती है जो उसके साथ खूब मस्ती करती है और उसे एक किताब पढ़कर सुनाने लगती है। एकदम से जेसिका को पता नहीं क्या हो जाता है, वह अपनी अजीब सी आवाज में इस किताब को पढ़ने लगती है। जेसिका की आवाज को सुनकर ऐसे लग रहा था जैसे उसके अंदर से कोई और बोल रहा हो। उसे उल्टियां भी आने लगती हैं। उसकी आंखों का रंग बदल जाता है, जिसके बाद अचानक से वह अपने दोस्त के बालों को फाड़कर उसके सर से अलग कर देती है और बाहर जाकर अपने दोस्त का सिर उसके जिस्म से अलग कर देती है। उसने अपने दोनों दोस्तों को मार दिया था। इसके बाद जेसिका को हम हवा में उड़ता हुआ देखते हैं। उसकी दोस्त ये सब होते हुए देख रही थी। ये तीनों कौन थे और उनके साथ ऐसा क्यों हुआ, ये सब जानने के लिए कहानी एक दिन पीछे जाती है जहाँ से ये सब शुरू हुआ था। तो हमें एक पुरानी बिल्डिंग को दिखाया जाता है जिसमें एक अपार्टमेंट में एली नाम की औरत अपने तीन बच्चों के साथ रहती थी। वो अपने हस्बैंड से अलग रहती थी। एक रात एली की बहन बेथ उसके घर पर आती है। वह उसके बच्चों को तोहफे देती है जो उनके लिए लाई होती है। वह उसके हस्बैंड के लिए भी तोहफा लाई होती है, लेकिन ये बात वह नहीं जानती थी कि उसकी बहन अपने हस्बैंड के साथ नहीं रहती। बेथ उससे उसके हस्बैंड के बारे में पूछती है, इसलिए बात करने के लिए वह अपने बच्चों को पिज्जा लेने के बहाने बाहर भेज देती है ताकि वह अकेले में अपनी बहन से बात कर सके। बेथ को जब अपनी बहन के हस्बैंड के बारे में पता चलता है तो वह अपनी बहन से कहती है कि उसे इस बारे में बताना चाहिए था। उधर बच्चे जब पिज्जा लेके वापस आ रहे थे तब अचानक से अर्थक्वेक आ जाता है, तो तीनों बच्चे कार पार्किंग में बैठ जाते हैं। थोड़ी देर बाद सब कुछ ठीक हो जाता है। तभी एली के बड़े बेटे को कार पार्किंग में एक बहुत बड़ा गड्ढा दिखाई देता है जो इतना बड़ा था कि उसके अंदर जाया जा सकता है। ये सब देखने के लिए कि अंदर क्या हो सकता है, वो उस गड्ढे के अंदर चला जाता है जहाँ पर उसे कुछ किताबें और ऑडियो रिकॉर्ड्स मिलते हैं। टेप के ऊपर पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री लिखा हुआ था। उसमें कुछ पेरिस फादर की तस्वीरें भी मिली थी। वहाँ पर बहुत से होली क्रॉस भी लगे हुए थे, जिन्हें देखकर यह पता चलता है कि यहाँ पर किसी बुरी ताकत को कैद करने के लिए जादू किया होगा। वहीं पर एक कब्र भी दिखाई देती है जिसमें से एक किताब मिली जो कि एक कपड़े में बंधी हुई थी। बिना कुछ जाने वह उसे अपने साथ ले जाता है। उधर उसकी मॉम अपने बच्चों के लिए परेशान होती है क्योंकि उसने टीवी पर इस खबर को देख लिया था कि अर्थक्वेक की वजह से आसपास की बिल्डिंग को बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। इसलिए एली अपने पड़ोस में रहने वाले लड़के से अपने बच्चों को ढूंढने के लिए मदद मांगती है। थोड़ी देर बाद एली के बच्चे लिफ्ट से घर में आ गए थे, जिन्हें देखकर एली उन्हें बहुत डांटती है और कहती है कि जब अर्थक्वेक आता है तो लिफ्ट का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। यह कहकर वह अपना काम करने के लिए लॉन्ड्री के कपड़े लेकर लिफ्ट से जाने लगती है और डैनी किताब और उन ऑडियोज को लेकर अपने कमरे में चले जाता है। वह उस किताब को खोलने की कोशिश करता है लेकिन वह नहीं खुलती। वो किताब नुकीले दांतों से बंद थी। उस किताब को देखकर ऐसा लग रहा था जैसे वह किसी का मुंह हो। तभी उसकी उंगलियां उन दांतों पर लग जाती हैं जिससे उसे खून आने लगता है जो उस किताब पर भी गिरता है। इसके बाद वह किताब खुल जाती है। हम देखते हैं कि उसमें अजीब अजीब तरह की तस्वीरें थी जैसे कोई किसी पर जादू कर रहा हो। डैनी उस किताब को पढ़ता नहीं, पर उसे जो ऑडियो टेप्स मिली होती है उन्हें चलाकर सुनने लगता है। इसमें पहली ऑडियो टेप में एक फादर बता रहे थे कि हम अपने साथियों के साथ किताब को जानने की कोशिश की, जिसमें अजीब तरह के जादू के बारे में बताया गया है। दूसरी ऑडियो टेप जब डैनी चलाता है तो उसमें फादर उस किताब के बारे में बता रहे थे, ये किताब उन्हें कहाँ से मिली थी। अचानक से ऑडियो टेप से एक डीमन वॉइस आने लगती है, जैसे कोई काली ताकत उसमें कैद हो और बाहर आने की कोशिश कर रही हो। डैनी उस टेप को रोकने की कोशिश करता है पर रोक नहीं पाता। तभी हम देखते हैं कि उस टेप से आजाद होकर वह डीमन लिफ्ट में एली के अंदर आ गई थी, जो एली की हड्डियों को बुरी तरह से तोड़ देती है, उसे बेरहमी से मार रही थी। उधर डैनी ऑडियो टेप को रोकने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन वह ऐसा कर नहीं पाता। इतने में उसके घर की लाइट चली जाती है और किताब के पन्ने भी खुद ब खुद पलटने लगते हैं। उसकी बड़ी बेटी जब लाइट को चेक करती है तो हर तरफ लाइट थी सिवाय उनके घर के। इसके मतलब जो भी कुछ हो रहा था वह सिर्फ उनके घर में ही हो रहा था। फिर बाद एली अपने घर वापस आ जाती है, जो देखने में बिल्कुल ठीक लग रही थी, जबकि डीमन ने उसकी हड्डियों को तोड़ दिया था, लेकिन अब वह बिल्कुल ठीक चल रही थी। किचन में जाकर वह अंडे पकाने लगती है। जब उसकी बहन बेथ उसे बुलाती है तो वह उल्टियाँ करने लगती है और अजीब सा बर्ताव करने लगती है। जब वह अपने होश में आती है तो वह सिर्फ इतना कहती है, वो मेरे अंदर है, उसे मेरे बच्चों को कोई नुकसान मत पहुंचाने देना। इतना कहकर वह बेहोश हो जाती है और नीचे गिर जाती है। एली की बहन और उसके बच्चे उसे हॉस्पिटल ले जाने लगते हैं, जब लेकिन वे सब लिफ्ट में जाने से डर रहे थे और अर्थक्वेक की वजह से सीढ़ियां भी टूट गई थी। वह सब मिलकर एली को कमरे में लिटा देते हैं। उनके पड़ोस का वही लड़का जिसे एली ने अपने बच्चों को ढूंढने के लिए मदद मांगी थी, वह उसकी आंखों को बंद करता है, मगर वह खुल जाती हैं। वह फिर से बंद करता है, वह फिर से खुल जाती हैं। ये सभी मिलकर प्रे करने लगते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि वह मरने वाली है। उसकी बहन उसके पास बैठती है, उसे बताती है कि वो इससे कितना प्यार करती है। तभी बेथ के फोन पर बेल बजती है। वह फोन किसी और का नहीं बल्कि उसकी बहन का था और वो कहती है कि मेरा जिस्म जल रहा है और कोई उसे बचाए। अभी वो जिंदा होकर बैठ जाती है। बेथ अपनी बहन के जिस्म में हाथ लगाती है तो देखती है कि उसका जिस्म बहुत गर्म था। ऐसा लग रहा था जैसे उसका जिस्म आग में जल रहा हो। वह उसे बाथ तब तक लेकर जाती है, लेकिन अचानक से वह पानी से निकलकर दीवार पर चढ़ने लगती है। इतनी जोर से चिल्लाती है कि उसकी चीख को सुनकर सभी बेहोश होने वाले थे। साथ ही साथ जो पानी था वो भी उबलने लगता है। वह एक एक करके सब पे हमला करती है। वो अपनी बेटी को भी मारने की कोशिश करती है। उसका बेटी डैनी एली को पीछे करता है क्योंकि वह जानता था कि उसकी मॉम के अंदर कोई काली ताकत आ गई है। यहीं पर वह पड़ोस में रहने वाले लड़के की आंख को निकाल देती है और दूसरे पड़ोसी के मुंह में फेंक देती है। बेथ इस बात का फायदा उठाकर अपार्टमेंट के दरवाजों को बंद कर देती है। उसके साथ एली के बच्चे भी थे। एक तभी वह एक सुराग से घर के अंदर देखती है कि एली ने जो भी घर के अंदर थे उन सबको मार डाला है। एली की बेटी अपने भाई डैनी से लड़ने लगती है क्योंकि वह जान गई थी कि सब कुछ उसी की वजह से हुआ है। उसी ने टेप रिकॉर्डर को चलाया था, उस जादुई किताब को खोला था। इधर ये सब आपस में लड़ रहे थे। अपनी सबसे छोटी बेटी को वो एली अपनी बातों में बहला फुसलाकर उससे गेट खुलवा लेती है। एली की बड़ी बेटी के साथ भी अब अजीब सा होने लगता है। उसके चेहरे पर निशान हो जाते हैं, उसके मुंह से कीड़े निकलने लगते हैं। बेथ एली की बड़ी बेटी के पास जाती है तो किचन में वह कांच के टुकड़े खा रही थी। इसका मतलब कि वह भी एक डीमन ताकत के कंट्रोल में थी। एली की बड़ी बेटी भी उसी की तरह अपोज हो चुकी थी। वो भी अपनी आंटी पर हमला कर देती है, साथ ही अपनी बहन को मारने की कोशिश करती है, मगर उसकी बहन अपनी डॉल से उसके सिर पे मारती है और अपने आप को बचा लेती है। डैनी बेथ को बताता है कि ये सब उसी की वजह से हो रहा है। ये सब जाने के बाद बेथ डैनी के कमरे में जाती है और हेडफोन लगाकर उस टेप रिकॉर्डर को सुनने लगती है। जो तीसरी और आखिरी रिकॉर्डिंग को वह वहाँ पर सुनती है, जहाँ पर इसको सारी सच्चाई का पता चलता है कि वह किताब एक फादर को मिली थी और वह इस किताब को पूरा पढ़ना चाहते थे, लेकिन फिर चर्च वालों ने फादर को चर्च से निकाल दिया क्योंकि यह किताब इंसानी खाल से बनी हुई थी और इस पर इंसानी खून से लिखा हुआ था। इस किताब में डीमन को बुलाने के तरीके थे और वो फादर इन्हीं को जानना चाहते थे। जब वह बैठी हुई रिकॉर्डिंग सुन रही थी तो अली की बड़ी बेटी उस पर हमला कर देती है, उसे मारने की कोशिश करती है। सिर्फ बेथ और एली की छोटी बेटी ही बची थी। एली बेथ को मारने ही वाली थी, कैंची को एली के मुंह में डाल देती है, जिससे कुछ वक्त के लिए वह रुक जाती है। वह गन लेकर दरवाजे को तोड़ने वाली थी, लेकिन तभी एली उस पर गोली चला देती जो उसके पाँव में लग जाती है। यहाँ पर जिन लोगों को एली ने मारा था वो लोग एक एक करके जिंदा होने लगते हैं और कहते हैं कि शाम तक कोई भी नहीं बचे। यहाँ पर बेथ और एली की छोटी बेटी के पास भागने के अलावा कोई और रास्ता नहीं था। जो लिफ्ट थी उसका दरवाजा बंद था। उस लिफ्ट के अंदर चाबियां फंसी हुई थी, क्योंकि जब एली अपोज हुई थी तो उसके हाथ में ये चाबियां थी। अब एली की बेटी उस लिफ्ट में से उसकी चाबियों को निकाल लेती है, लिफ्ट चढ़ने लगती है, लेकिन हम देखते हैं कि एली की बड़ी बेटी और डैनी मरने के बाद जो डीमंस के कंट्रोल में थे उसे अपने आप से जोड़ लेते हैं। अब जैसे जैसे लिफ्ट चलती है उसके अंदर उनका खून बहने लगता है। जैसे जैसे लिफ्ट नीचे जाती है खून भी बढ़ता जाता है। देखते ही देखते एली एक अजीब से क्रिएचर में बदल गई थी। उसकी छोटी बेटी और बेथ जल्दी से गाड़ी में बैठ जाते हैं। वह दोबारा से उनके सामने आ जाती है जो अपनी डीमन रूप में थी। वो अपनी छोटी बेटी पर हमला करती है, उसे मारने लगती है, लेकिन वहीं पर एली की बड़ी बेटी और डैनी भी आ जाते हैं। बेथ उन तीनों को वहां चलती मशीन में डालकर मार डालती है। अपनी फैमिली के तीन लोगों को मारना बहुत ही भयानक सीन था, मगर इसके अलावा बेथ के पास और कोई रास्ता नहीं था। इसके बाद वह उसकी छोटी बेटी को लेकर वहां से चली जाती है, मगर वह डीमन ताकत अभी भी खत्म नहीं हुई थी। अगले सीन में हम देखते हैं कि एक लड़की जेसिका उसी दिन नीचे आती है जो नीचे वाली बिल्डिंग में रहा करती थी, और जेसिका वही लड़की थी जो हमें कहानी के शुरू में देखी थी। अब जब वह लिफ्ट से नीचे आती है तो बहुत सारा खून देखती है और पुलिस को कॉल करती है। तभी वो डीमन एली के अंदर आ जाता है। तभी वह डीमन जो एली के अंदर था जेसिका को भी अपने कंट्रोल में कर लेता है। अब आपको बात समझ में आ गई होगी कि जेसिका ने अपने दोस्तों को क्यों मारा, क्योंकि वह डीमन जेसिका के अंदर था। इसी के साथ यह कहानी यहीं पे खत्म हो जाती है। आपको ये कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।